नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं आप लोगों की janmakundli का निःशुल्क अध्ययन करने के लिए। नि:शुल्क जन्मकुंडली अध्ययन की सीरीज में आज तक 168 प्रोग्राम बन चुके हैं और आज का ये जो प्रोग्राम होने वाला है ये 169th नंबर का प्रोग्राम होने वाला है। साथ ही साथ इस सीरीज में आज तक 891 लोगों की janmakundli का अध्ययन निःशुल्क रूप से किया जा चुका है और आज के इस कार्यक्रम में जो पहली janmakundli होगी वो 892 नंबर की janmakundli होने वाली है। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है, आपके ज्ञान में अभिवृद्धि होती है या आपकी janmakundli का अध्ययन निःशुल्क रूप से इस कार्यक्रम के माध्यम से किया जा चुका है, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसका लाभ मिल सके और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। यदि आप भी अपनी janmakundli का अध्ययन मेरे द्वारा इस कार्यक्रम के माध्यम से निःशुल्क रूप से कराना चाहते हैं तो आप अपनी बर्थ डिटेल्स, जैसे कि आप अपना नाम, अपने जन्म की तिथि, अपने जन्म का समय और अपने जन्म का स्थान, ये चारों ही चीज़ें किसी भी एक स्पेसिफिक प्रश्न के साथ में इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दीजिए। आपकी डिटेल्स को देने के डेढ़ से दो महीने के बाद में आपकी janmakundli का अध्ययन मेरे द्वारा ठीक इसी प्रकार से यूट्यूब पर वीडियो बना करके किया जाएगा। वो दर्शक जो janmakundli का अध्ययन करना सीखना चाहते हैं, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि आप मेरे साथ साथ इन जन्म कुंडलियों को अपने सॉफ्टवेयर में निर्मित करते चलिए और janmakundli का विश्लेषण जो मेरे द्वारा किया जा रहा है उन विश्लेषण को आप अपने द्वारा करने का प्रयास करें या उस विश्लेषण को उन kundli के पॉइंट्स पर घटा करके नोट करके रखें ताकि इन फ्यूचर जब आप janmakundli का अध्ययन करते हैं तो प्रैक्टिकलिटी के साथ में आप उन जन्म कुंडलियों का अध्ययन कर सकें। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपका आने वाला मंथ कैसा होने वाला है, अगस्त 2024 की शुरुआत होने वाली है, तो ये मंथ आपके लिए कैसा जाने वाला है, साथ ही साथ वार्षिक राशिफल एवं अन्य ग्रहों का गोचर प्रभाव आपके लग्न एवं आपकी राशि के अनुसार क्या फलों को लेकर के आ रहा है, क्या उपाय आपको करने चाहिए जिससे आपको लाभ मिल सके, जो हानियां हैं उनमें कमी आ सके, उसके लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के जो शुरुआत में दो प्लेलिस्ट दिए हुए हैं उनको अवश्य ही चेक कर लीजिएगा। अब हम बिना विलंब किए अपने आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और आज के इस कार्यक्रम की जो पहली janmakundli है ये अक्षय पाटिल जी की है। तो अक्षय पाटिल जी आप तैयार रहें, आपकी janmakundli मैं ले रहा हूं। इन्होंने अपना डेट ऑफ बर्थ बताया है 24 जून 1994। जन्म का समय है रात के आठ बजकर के सोलह मिनट, अमरावती, महाराष्ट्र।
अक्षय जी, आप dhanu लग्न के हैं और राशि भी आपकी dhanu ही है। अब लग्नेश लाभ स्थान में बैठे हैं जाकर के और लाभेश अष्टम स्थान में है। कुछ हद तक स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां आपको अपने जीवन काल में देखने में मिलेंगी। कफजन्य रोग, कफ से संबंधित चंद्रमा जन्य जो रोग होते हैं, राहु की महादशा आपको वर्तमान समय में चल रही है और गुरु राहु की युति janmakundli के ग्यारहवें घर में। हालांकि इस युति का प्रभाव बहुत ज़्यादा तो नहीं है, परंतु राहु के महादशा में गुरु का अंतर, राहु आपकी kundli में लाभ स्थान में बैठे हैं, लाभपति अष्टम स्थान में है और विशाखा नक्षत्र में राहु का होना कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत परेशानियां तो आपको देखने में मिलेंगी, मानसिक अशांति इत्यादि की स्थिति आपके साथ बनने वाली है। इन्होंने पूछा है राहु महादशा, धन स्थिति और जॉब। राहु की महादशा के विषय में मैंने अभी आपको बताया। वैसे तो राहु ग्यारहवें भाव में है। jyotish शास्त्र कहता है कि तीसरे, छठवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में यदि राहु हो तो उनकी महादशा में जातक को श्रेष्ठ लाभ ही देखने में मिलता है। वो अलग बात है कि बुद्धि थोड़ी सी भ्रमित रहती है, मानसिक अशांति रहती है, कंफ्यूजन मन में होता है, संगति कई बार खराब हो जाती है। ग्यारहवें भाव में राहु का होना धन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो अच्छा है। राहु के महादशा में धन लाभ की स्थिति आपके लिए बनती है। लग्नेश का लाभ स्थान में बैठना इस बात को प्रदर्शित करता है कि ऐसा व्यक्ति धन कमाने के पीछे लगा रहेगा, स्वास्थ्य से थोड़ा कमजोर रहेगा, तो वो आपके साथ होने वाला है। अब अगर हम जॉब की बात करते हैं तो यहाँ पर दो बातें हैं, क्या आपकी जॉब हो गई है या आपकी जॉब अभी तक नहीं हुई है। 1994 के बर्थ के अकॉर्डिंग आपकी जॉब हो जानी चाहिए थी। इस इसके आधार पर यदि मैं देखता हूं तो राहु की महादशा में गुरु का अंतर और 17 अक्टूबर के पहले पहले ही आपकी janmakundli किसी न किसी तरह के परिवर्तन को, किसी न किसी तरह के प्रमोशन को, किसी न किसी तरह के इंक्रीमेंट को आपके जॉब में प्रदर्शित कर रही है। यदि आप इसके लिए प्रयासरत हैं तो ये आपके सेवनटीन अक्टूबर के पहले पहले होने की पॉसिबिलिटीज बनती हैं। राहु की महादशा है तो आप संकट नाशन गणपति स्तोत्र का नित्य तीन बार पाठ करिए, इससे आपको बहुत ज्यादा लाभ देखने में मिलेगा। एक लाजवर्त बनवा करके शनिवार के दिन अपने लेफ्ट हैंड की मिडिल फिंगर में धारण करना भी आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। लाजवर्त के विषय में ज्यादा आपको जानकारी चाहिए, यदि आप बनवाना चाहें तो इस वीडियो के नीचे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके लाजवर्त रत्न से संबंधित प्रत्येक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ गणेश जी का मंत्र ओम गं गणपतये नमः, इस मंत्र का आपको नित्य तीन माला जाप करना चाहिए। इनसे आप देखेंगे कि राहु की महादशा से संबंधित जो थोड़ी बहुत नेगेटिव इंपैक्ट्स हैं उनमें कमी आ जाएगी। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी के लिए शिव जी की आराधना करिए, साथ ही साथ अपने लग्नेश को बल दीजिए। अब आपके लग्नेश गुरु हैं, वो षडबल में सबसे ज्यादा कमजोर है, तो फलतः चीजों की प्राप्ति में अत्यधिक विलंब और संघर्ष आपको देखने में मिलने वाला है। इसके लिए आप नित्य किसी भी मंदिर में, स्पेशली यदि आप हनुमान जी के मंदिर में जाते हैं या फिर गणेश जी के मंदिर में जाते हैं, वैसे हनुमान जी के मंदिर में जाना आपके लिए ज़्यादा श्रेष्ठ है और गणेश जी के मंदिर में तो मंगलवार, शनिवार और बुधवार, ये तीन दिन का नियम बना लीजिए। हो सके तो नित्य मंदिर में जाकर के दर्शन करिए, वहाँ की साफ सफाई करिए, ब्राह्मणों का सहयोग करिए, मंदिर के विकास में अपनी थोड़ी सी सहभागिता आप दिखाइए। गुरुवार के दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल करके स्नान करना, चंदन के इत्र का इस्तेमाल करना भी आपके गुरु को बल देगा आपके केस में।
तो कुछ इस तरह के उपाय हैं, इनको करिए ताकि स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां कम हो। जीवन में संघर्ष तो होगा ही, बट उस संघर्ष का जो आपको आउटपुट मिले वो मैक्सिमम यूटिलाइज्ड होकर के मिल सके और राहु की महादशा के जो बुरे परिणाम हैं उनमें हम कुछ हद तक कमी ला सकें। तो ये चीज़ें हैं। आने वाले समय में शनि की ढैया आ रही है तो हनुमान जी की आराधना अभी से आप प्रारंभ कर दें तो वो करना आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल मुझे दिखाई देता है। आगे बढ़ते हैं। अगली जन्म kundli एम जी नाम से आईडी है और मनीष प्रजापति जी की जन्म kundli है। मनीष प्रजापति जी आप तैयार रहें, आपकी जन्म kundli मैं ले रहा हूँ। डेट ऑफ बर्थ इन्होंने दिया है थर्ड ऑफ अप्रैल 2004। जन्म का समय है दोपहर के बारह बजकर के तीस मिनट और चित्तौड़गढ़ राजस्थान। मिथुन लग्न की जन्म kundli है मनीष जी आपकी। राशि आपकी singh बनती है। शनि जाकर के लग्न में बैठे राहु के नक्षत्र में, राहु ग्यारहवें भाव में। यहाँ पर एक पॉइंट नोट करने वाला है, बहुत से लोगों को जन्म kundli यदि अध्ययन करना चाहते हैं, वो सीखना चाहते हैं तो नोट करें। मिथुन लग्न की kundli में शनि अष्टमेश और भाग्येश भी होते हैं। अब भाग्यपति का लग्न में जाना तो बहुत अच्छा है, परंतु अष्टमपति बने हुए शनि लग्न में राहु के नक्षत्र में और राहु ग्यारहवें भाव में है। कहीं ना कहीं स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां, दीर्घकालिक रोग की स्थिति इनके साथ में बन सकती है, या आप ये बोल सकते हैं कि यदि एक बार कुछ रोग होता है तो वो रोग ठीक नहीं होता। हालांकि अभी तो उम्र बहुत कम है, लेकिन आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। आपको अपनी डाइट इत्यादि पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। डाइट पर यदि आप नियंत्रण बना करके रखते हैं तो चीज़ें ठीक रहेंगी। सूर्य आपकी kundli में अच्छी स्थिति में है तो मुझे कोई बहुत ज़्यादा चिंता नहीं दिखती है, परंतु सूर्य पर शनि की दृष्टि का पड़ना, सूर्य पर शनि की दृष्टि का पड़ना कहीं ना कहीं आत्मविश्वास में बाधा को उत्पन्न करता है। आत्मविश्वास नहीं बन पाता। सूर्य के आगे काले बादलों का आ जाना, आपका तेज, सूर्य क्या है, आपका तेज है, आपका ओज है, आपका कॉन्फिडेंस है, पब्लिक के सामने आना आपका एक्सपोजर है, उसमें कमी आ जाती है। या फिर दशमस्थ सूर्य पर यदि शनि की दृष्टि पड़े तो जनता के द्वारा अपमानित होने की स्थिति भी बनती है। आप कुछ बोलें तो उसको गलत तरह से पेश कर दिया जाए या तोड़ मरोड़ करके आपकी बातों को पेश किया जाए, या आप बहुत अच्छा कर रहे हैं तो लोग आपके सामने तो ठीक है बट पीठ पीछे आपकी कहीं ना कहीं बुराई करे, तो ये कुछ स्थिति बनेगी। तो इनका आपको हो सकता है अपने जीवन काल में सामना करना पड़े। पंचम भाव के स्वामी शुक्र जाकर के बारहवें स्थान में बैठे, प्रेम संबंध के पॉइंट ऑफ व्यू से भी थोड़ा सा प्रॉब्लम को शो करता है। तो मंगल शुक्र की युति क्योंकि बारहवें भाव में, और मैंने एक शॉर्ट वीडियो बना करके बताया था कि अपने कैरेक्टर से यदि आप ज़रा सा भी कमज़ोर होते हैं तो कहीं ना कहीं आपको परेशानी होगी। और चंद्रमा की महादशा आपको चल रही है तो भावनात्मक कष्ट की स्थिति भी बनती है, क्योंकि चंद्रमा पर शनि की तीसरी दृष्टि आपकी janmakundli में पड़ रही है। अब हम आगे बढ़ते हैं और आपके प्रश्नों को की तरफ चलते हैं। राजस्थान, ठीक है, मुझे स्टैमरिंग की प्रॉब्लम है, सब मेरा मजाक उड़ाते हैं, बहुत बहुत कोशिश कर ली पर कुछ नहीं हुआ, कन्फ्यूजन बहुत रहती है। देखिए कन्फ्यूजन बहुत रहने के पीछे तो कारण यही है कि चंद्रमा जो है आपकी kundli के वो तीसरे भाव में शुक्र के नक्षत्र में शनि से दृष्ट और शुक्र बारहवें भाव में और चंद्रमा पर राहु की दृष्टि पड़ रही है। राहु भ्रम के कारक हैं और वो चंद्रमा पर हालांकि गजकेसरी योग भी आपकी janmakundli में बन रहा है, परंतु कहीं ना कहीं चंद्रमा की स्थिति और नवमांश kundli में भी चंद्रमा पर शनि की दृष्टि का पड़ना, नवमांश में चंद्रमा का कई मद्रुम दोष से ग्रसित होना कहीं ना कहीं परेशानी का कारण बनता है ये। अब स्टेमरिंग की प्रॉब्लम है तो वाणी भाव के स्वामी भी चंद्रमा है, वो शनि और राहु की दृष्टि से दृष्ट हो गए, तो वाणी भाव का स्वामी तो पीड़ित हुआ। अब अगर हम वाणी भाव की स्थिति की चर्चा करते हैं तो वाणी भाव पर किसी भी ग्रह की दृष्टि नहीं पड़ रही है, तो एक तरह से देखा जाए तो आपकी kundli में जो सेकंड हाउस है वो सुप्त अवस्था में है। अब वाणी के कारक की स्थिति को देखा जाए तो बुध बनते हैं वाणी के कारक, वो लग्नेश हैं, लाभ स्थान में बैठे हैं मंगल की राशि में, राहु के साथ युति बनाते हुए केतु के नक्षत्र में, नवमांश में आपके बुध के पास में बल आ रहा है। और बुध को देखा जाए तो मंगल और सूर्य के बीच में पाप कर्तरी योग में बैठे हुए हैं, वो राहु के साथ है तो पीड़ित अवस्था में है। अब बुध के घर में शनि का होना, तो भाव किस, यदि आपके घर में कोई व्यक्ति जाकर के बैठ जाए तो उसका प्रभाव आपके ऊपर भी आएगा, भले ही आप वहां बैठे हो या ना बैठे हो। यदि आपके घर में कोई आकर के रहता है तो उसके गुणों से तो आप प्रभावित होते हैं ना, संग, संगत से ही गुण होता है और संगत से ही गुण चला जाता है। तो शनि जो है वो आपके घर में बैठ गए, जिसके चलते कहीं ना कहीं बुध पर शनि का बुध के घर में होना, बुध पर शनि के प्रभाव को काउंट किया जाएगा। तो बुध पर शनि का प्रभाव वाणी पर विलंब यानी कि स्टेमरिंग की प्रॉब्लम आ गई। और द्वितीय भाव आपकी kundli में सुप्त अवस्था में है, तो जब द्वितीय भाव सुप्त अवस्था में है तो कहीं ना कहीं वाणी से संबंधित परेशानी तो बनी रहेगी और लग्न में शनि दीर्घकालिक स्थितियों को उत्पन्न करने वाले हैं। अब आपने लिखा है कि सब मेरा मजाक उड़ाते हैं, देखिए यहाँ पर दो तथ्य और दो तर्क हैं। कुछ इस तरह की स्थिति है, सूर्य पर शनि की दृष्टि पड़ रही है तो मजाक आपको सहना होगा, है ना। अब क्योंकि देखिए मजाक किसका उड़ाया जाएगा, यदि आप कुछ उस स्थिति में होते जहां पर, क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जो बहुत बड़े पद पर हैं कि लोगों का काम निकलवाने के लिए आप उनका जरिया बन जाते हैं, तब आपका मजाक सामने नहीं उड़ाया जाता, आपके केस में सामने उड़ाया जा रहा है। तो सूर्य पर शनि की दृष्टि का पड़ना इसके पीछे कारण है। अब सूर्य पर शनि की दृष्टि क्यों पड़ रही है, कुछ पुराने प्रारब्धों को प्रदर्शित कर रही है। पंचम भाव का स्वामी बारहवें भाव में मंगल के साथ है और शनि राहु के मध्य आपका जो शुक्र है, तो कहीं ना कहीं बुरे प्रारब्ध को प्रदर्शित कर रही है। अब प्रारब्ध अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम ना भोक्तम क्षीयते कर्म कल्पकोटि शतैरपि। तो जो लोग आपकी निंदा कर रहे हैं, जो लोग आपका मजाक उड़ा रहे हैं, नो डाउट वर्तमान समय में आप क्योंकि एक ह्यूमन हैं और एक इंसान है, तो कोई आपका मजाक उड़ाएगा तो आपको बुरा लगने लगेगा ही, स्वाभाविक सी बात है, तो वो लगना ही चाहिए। परंतु जब वो आपका मजाक उड़ा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपके पापों को वो काट रहे हैं और उनके पुण्य का क्षय हो रहा है। उनके पुण्य के क्षय होने के चलते यहाँ आपके पाप कट रहे हैं। तो आपको मन से जो परेशानी हो रही है, क्योंकि चतुर्थेश भी राहु के साथ है और शनि, जो भी मैंने स्टोरी आपको पूरी सुनाई, तो मन से आपको मानसिक परेशानी, चंद्रमा की महादशा चल रही है, चंद्रमा भी इमोशनल, अंदर से आप बुरा महसूस जरूर कर रहे हैं, परंतु वो कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में आपके फायदे के लिए, क्योंकि शनि लग्न में बैठ करके वो भी भाग्येश होकर के लॉन्ग टर्म में तो आपका नुकसान नहीं करेंगे। हाँ, स्टैमरिंग की प्रॉब्लम जो है वो मुझे लगता नहीं है कि ठीक हो पाएगी, फिर भी डॉक्टर्स ने इस विषय में क्या कहा है वो जानना होगा, वो दूसरा पक्ष है। देशकाल और परिस्थिति आपकी कुंडली के हिसाब से परेशानी लंबे समय तक चलती हुई दिखाई दे रही है, परंतु इसके लिए भी कुछ उपाय हैं। सबसे पहले तो आपका आत्मविश्वास कमजोर ना हो, उसके लिए आप सूर्य की आराधना करिए, नित्य सूर्य को जल दीजिए, संभव हो तो रविवार के दिन नमक का त्याग करिए। ओम गणी सूर्याय नमः इस मंत्र का नित्य एक माला या संभव हो तो तीन माला आप जाप कर लीजिए, इससे आपको काफी लाभ देखने में मिल जाएगा, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि हो जाएगी। अब गणेश जी का मंत्र ओम गंग गणपतये नमः यदि आप कर पाएं इजली तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जो बीज है गंग, ओम गंग गणपतये नमः में जो गंग बीज है इस मंत्र का आप अधिकाधिक मात्रा में जाप करिए। और सरस्वती माता का बीज मंत्र ऐम, इस मंत्र का आप नित्य प्रतिदिन ग्यारह माला जाप करिए। कोई जरूरी नहीं कि आप बोल के करें, आप मन ही मन कर सकते हैं, या दिन भर आप मन में इस मंत्र को सोच भी सकते हैं, इससे भी आपको काफी हद तक लाभ देखने में मिलेगा। तो इन उपायों को करिए, फिर देखते हैं आने वाले समय में क्या स्थिति बनती है। हालांकि अभी आने वाले समय में सुधार आता हुआ तो नहीं दिखता, परंतु फिर भी इन उपायों को करने से कुछ हद तक आत्मविश्वास में वृद्धि तो आपको देखने में अवश्य ही मिल जाएगी। और आगे बढ़ते हैं, अगली जन्म कुंडली जो है ये सोनी रॉय जी की है। तो सोनी रॉय जी आप तैयार रहें, आपकी जन्म कुंडली मैं ले रहा हूँ। डेट ऑफ बर्थ दिया है इन्होंने सेकेंड ऑफ दिसंबर 1996, जन्म का समय है दोपहर के बारह बजकर के तीस मिनट, जलपाईगुड़ी वेस्ट बंगाल। कुंभ लग्न की जन्म कुंडली है आपकी, राशि आपकी singh बनती है और शनि और केतु की युति आपकी कुंडली के द्वितीय भाव में बनी हुई है। सूर्य की महादशा में बुध का अंतर आपको चल रहा है। प्रश्न है इनका, आने वाली केतु की अंतर्दशा मुझे क्या अच्छे बुरे फल देगी? सूर्य की महादशा में केतु का अंतर आएगा फरवरी 2025 में। वैसे तो सूर्य और केतु नवम पंचम योग में बैठे हुए हैं और सूर्य में केतु जन्म तारा है क्योंकि अनुराधा में यहाँ और उत्तरा भाद्रपद तो कहीं ना कहीं ये शनि का नक्षत्र है, तो महादशानाथ और अंतर्दशा नाथ का नक्षत्र जो है वो सेम होगा, तो जन्म तारा के रूप में गिना जाएगा। केतु आपकी कुंडली के द्वितीय भाव में गुरु के घर में बैठे हुए हैं, गुरु स्वराशि के होकर के बैठे हैं, शनि के नक्षत्र में शनि से युति बनाते हुए, और नवमांश कुंडली में शुक्र, ठीक है। देखिए कुछ अकस्मात रूप से परिवर्तन लेकर के आ सकती है, परंतु आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां भी आपको देखने में मिल सकती हैं। बट हाँ, मुझे लगता है कि करियर के रूप में कुछ पॉजिटिव ग्रोथ आपको देखने में मिले या अकस्मात रूप से धन प्रदायक केतु की महादशा होने वाली है। आप भी जो गणेश जी का मंत्र है गंग गणपतये नमः, इस मंत्र का नित्य तीन माला जाप करिए। संकट नाशन गणपति स्तोत्र का पाठ आप नित्य स्वयं से ही करिए और बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर के दर्शन करिए, गणेश जी को दूर्वा अर्पित करिए। हो सके तो घर में नित्य गणेश जी पर दूर्वा अर्पित करिए। गणेश जी की अधिकाधिक आराधना करने से केतु जन्य जो दोष है उनके प्रभावों में कमी आ जाती है, क्योंकि शनि केतु की युति है। तो इस केतु की युति के जो पॉजिटिव इंपैक्ट्स हैं उसका आपको लाभ देखने में मिलेगा। नेगेटिव तो यही है कि थोड़ा सा आपको हेल्थ में अफेक्ट करेगी, स्वास्थ्य से संबंधित पेट जन्य रोग की स्थिति क्रिएट करने वाली है।
फैमिली में किसी को डायबिटीज़ है तो वो आपको भी हो सकता है केतु की वहाँ अंतर्दशा में, तो आपको इसका ध्यान रखने की आवश्यकता है। तो हेल्थ के लिए जो मैंने उपाय बताए वो करिए और इस, इस दशा का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन लेने के लिए जो उपाय मैंने आपको बताए वो करिए। शनिवार के दिन आप डॉग्स को फीड करें आप स्पेशली, तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बुधवार और शनिवार के दिन डॉग्स को फीड करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो इन उपायों को करें। स्ट्रीट डॉग्स को, कुछ लोग इस केस में कहते हैं कि हमने घर में डॉगी रखा हुआ है और उसको हमेशा खाना है, तो वो नहीं, स्ट्रीट डॉग्स की अगर आप उनको फीड करते हैं, उनकी सहायता थोड़ी करते हैं, तो वो उपाय करना आपके लिए ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। तो प्रिय दर्शकों, इतनी ही जन्म कुंडलियों का अध्ययन करने के लिए आज मैं आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ था। आशा करता हूं कि जितने भी लोगों की janmakundli का अध्ययन मेरे द्वारा इस janmakundli अध्ययन के कार्यक्रम के माध्यम से निःशुल्क रूप से किया गया, वो सभी लोग संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि आप भी अपनी जन्म कुंडलियों को सम्मिलित इस कार्यक्रम में कराना चाहते हैं तो अपने नाम के साथ में अपनी बर्थ डिटेल्स, जैसे कि आपकी date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में एक प्रश्न के साथ में दे दीजिएगा। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।